हेलो विद्यार्थियों, LV Classes में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं आप सभी को यहाँ पर जो है फिजिक्स के चैप्टर नंबर सिक्स यानी कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण के जितने भी फॉर्मूले हैं वो सभी आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। इसके पहले के जितने भी चैप्टर हैं उन सभी के फार्मूले जो है पूरे कंप्लीट करा दिए गए हैं और उसकी प्लेलिस्ट जो है अभी तक तैयार नहीं हो पाई थी, लेकिन आज जो है उसकी प्लेलिस्ट भी तैयार कर दी गई है और उसका लिंक भी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। तो आप इसके पहले के जितने भी फार्मूले हैं वो सब भी तैयार कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर जो है जब आपको फार्मूले तैयार रहेंगे तो न्यूमेरिकल को करने में कोई भी समस्या नहीं आएगी। इसलिए आपको यहाँ पर जो है फार्मूले तैयार करना बहुत ही मस्ट है, जिन्हें आपको बहुत ही अच्छे से तैयार करना है। तो यहाँ पर सभी फार्मूलों के वीडियो जो है वो प्रोवाइड किए गए हैं। वीडियो देखना इसलिए अनिवार्य है क्योंकि फार्मूले में जो प्रतीक चिन्ह यूज हुए हैं उनके बारे में आपको बहुत ही अच्छे से बताया गया है। इसके अलावा अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल प्रेस कर लीजिए, जिससे कि जो है आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी के पास पहुँचता रहेगा। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, सबसे पहले बात हुई है इसमें चुंबकीय फ्लक्स की, यानी कि चुंबकीय फ्लक्स क्या होता है। तो चुंबकीय फ्लक्स को हम लोग लिखते हैं फाई बी से, ये आप लोग याद रखिएगा। आप कहीं भी अगर फाई बी मिलेगा तो इसका मतलब क्या है, चुंबकीय फ्लक्स है। इसका फॉर्मूला होता है सदिश बी डॉट ए, ये एक फॉर्मूला होता है। या फिर इसके अलावा इसका दूसरा फॉर्मूला होता है फाई बी बराबर, इससे लिखा जाता है बी ए कॉस थीटा। तो आप इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, फाई बी बराबर बी ए कॉस थीटा। यहाँ पर सदिश बी डॉट ए, बी आपका चुंबकीय क्षेत्र, ए यहाँ पर क्षेत्रफल होता है। इसके अलावा अगर यहाँ पर हम लोग फाई बी यानी कि चुंबकीय फ्लक्स के मात्रक की बात करें तो इसका मात्रक आप लोग याद रखिएगा वेबर होता है। क्या होता है, वेबर। इसे जो हम लोग शॉर्ट में डब्ल्यू बी करके लिखते हैं। क्या होता है मात्रक, वेबर होता है। ये मात्रक भी आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा। इसके बाद ध्यान दीजिए प्रेरित विद्युत वाहक बल, तो प्रेरित विद्युत वाहक बल को लिखते हैं ई से, इसे लिखा जाता है ई से। इसका फॉर्मूला होता है माइनस एन, इसके अलावा डेल्टा फाई बी और बट्टे में होता है डेल्टा टी। इस तरीके से यहाँ पर जो है ये फार्मूला आप लोग याद रखेंगे। ई यहाँ पर जो है क्या है, ये आपका प्रेरित विद्युत वाहक बल हो गया। ई जो है प्रेरित विद्युत वाहक बल हो जाएगा। एन यहाँ पर जो है फेरों की संख्या होती है, ये आप नोट करना चाहें तो लिख सकते हैं, जहां एन जो है ये क्या है, फेरों की संख्या है।
फेरों की संख्या। इसके अलावा डेल्टा फाई बी बटे डेल्टा टी क्या है, देखिए अभी फाई बी के बारे में बताया गया था आपको चुंबकीय फ्लक्स, तो डेल्टा जब लग जाएगा तो डेल्टा का मतलब होता है परिवर्तन, यानी कि चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है, और बटे में डेल्टा टी लिखा है इसलिए इसे हम लोग बोलेंगे चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन की दर। ये आप लोग याद रखिएगा, क्या बोला जाएगा, चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन की दर। अगर आप नोट करना चाहें तो लिख सकते हैं डेल्टा फाई बी बटे डेल्टा टी को हम लोग बोलते हैं चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन की दर। इसके बाद देखिए अब यहाँ पर है प्रेरित धारा। प्रेरित धारा की बात करें तो इसका फॉर्मूला होता है आई बराबर ई बटे आर, ये फॉर्मूला होता है आई बराबर ई बटे आर। अब ध्यान दीजिए, ई यहाँ पर जो है क्या होता है, ई आपका होता है प्रेरित विद्युत वाहक बल, जो कि अभी आपको बताया गया है। तो यहाँ पर देखिए ये इसका फार्मूला दिया गया है, लेकिन अगर यहाँ पर हम लोग केवल प्रेरित विद्युत वाहक बल का परिमाण यूज करें, जब परिमाण यूज किया जाता है तो वहाँ पर इसका चिन्ह नहीं लेते हैं, तो इस ई की जगह पर इसका ये वाला हम लोग मान लेंगे। तो देखिए ई की जगह पर अगर ये वाला मान लेंगे तो ये हो जाएगा आपका एन। इसके अलावा यहाँ पर दिया गया है डेल्टा फाई बी और बट्टे में हो जाएगा डेल्टा टी। इतना हुआ, ये तो हो गया ई का मान, बट्टे में कितना दिया गया है आर, तो बट्टे में आ जाएगा आर। तो ये यहाँ पर जो है प्रेरित धारा का फॉर्मूला हो जाएगा। अभी आपको बताया गया है डेल्टा फाई बी बट्टे डेल्टा टी क्या है, चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन की दर। एन यहाँ पर क्या है, फेरों की संख्या, आर आपका क्या है, प्रतिरोध है। इस तरीके से आप यहाँ पर जो है ये फॉर्मूला तैयार करेंगे। अगला देखिए, अब यहाँ पर बात हुई है प्रेरित आवेश की। तो प्रेरित आवेश की अगर हम लोग बात करें तो इससे आप लिख सकते हैं क्यू से। इसके अगर फार्मूले की बात करें तो इसका फार्मूला होता है एन बटे आर और इंटू में होता है डेल्टा फाई बी। ये आप लोग यहाँ पर इसका फार्मूला याद रखेंगे। इससे आप ऐसा लिख सकते हैं, ध्यान दीजिए, एन का मतलब क्या है, फेरों की संख्या। एन यहाँ पर जो है ये हो जाएगी फेरों की संख्या इंटू, अब देखिए delta phi B, delta phi B क्या है, चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन, तो ये हो जाएगा चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन। बटे में क्या है, आर. आर का मतलब होता है प्रतिरोध, आर यहाँ पर क्या है, प्रतिरोध है, ये हो जाएगा। तो यहाँ पर आप बटे में लिख सकते हैं प्रतिरोध, इस तरीके से। तो ये याद रखिएगा जो फार्मूला है एन बटे R delta phi B, N का मतलब फेरों की संख्या, डेल्टा फाई बी का मतलब चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन, और आर क्या है आपका प्रतिरोध हो जाएगा। इस तरीके से आप इसके बारे में याद रखिएगा। आगे देखिए, अब यहाँ पर बात हुई है प्रेरित विभवांतर की। अगर प्रेरित विभवांतर की बात करें तो इससे आप लिखते हैं कैपिटल वी से, फॉर्मूला होता है बी वी एल। वी यहाँ पर वेग होता है, स्मॉल we जो दिया गया ये वेग है, एल लंबाई है चालक की, बी चुंबकीय क्षेत्र है, कैपिटल वी क्या है, ये आपका प्रेरित विभवांतर है। लेकिन अगर आपको मान लीजिए यहाँ पर जो है यदि वेग वी, ये जो दिया गया है वी, और इसके अलावा बी के बीच का कोण थीटा हो, कोण थीटा हो तो, तो फिर यहाँ पर इसी फार्मूले को हम लोग इस प्रकार से लिखते हैं, v बराबर B V L sine theta. ये आप लोग याद रखिएगा, जब आपको यहाँ पर वेग और इसके अलावा चुंबकीय क्षेत्र के बीच का कोण दिया गया हो तो उस स्थिति में फार्मूला ये यूज किया जाएगा B V L sine theta. ये आप लोग याद रखिएगा, बी चुंबकीय क्षेत्र, वी यहाँ पर वेग है, एल लंबाई है, और जो कैपिटल वी दिया गया है ये प्रेरित विभवांतर होगा। इसके बाद देखिए, अब यहाँ पर बात हुई है स्वप्रेरण गुणांक की। तो स्वप्रेरण गुणांक की अगर बात करें तो इससे हम लोग प्रदर्शित करते हैं कैपिटल एल से। स्वप्रेरण गुणांक को किससे लिखा जाता है? स्वप्रेरण गुणांक को लिखा जाता है कैपिटल एल से। इसके अलावा अगर इसके फार्मूले की बात करें तो ये होता है एन फाई बी बटे आई, ये जो है इसका फार्मूला होता है। इसके अलावा इसका एक और फार्मूला होता है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। फार्मूला होता है एल बराबर यहाँ पर होता है ई बट्टे, अब ध्यान दीजिए जो दूसरा वाला फार्मूला लिखा जाएगा ये आपका जो होता है ये ऋणात्मक होता है, ये आप लोग याद रखिएगा, यानी कि ये वाला जो होगा ये माइनस में होगा, डेल्टा आई बट्टे डेल्टा टी, इस तरीके से यहाँ पर जो है लिखा जाता है। इसके अलावा अगर इसके मात्रक की बात करें तो इसका मात्रक होता है हेनरी, मात्रक भी याद रखना जो है अनिवार्य है। तो यहाँ पर L बराबर एन फाई बी बटे आई हो जाएगा। इन सभी के बारे में पता होना चाहिए। N फेरो की संख्या है, फाई बी क्या है, चुंबकीय फ्लक्स है, पहले ही बताया गया। आई यहाँ पर धारा है, केवल L दिया गया, L क्या है, स्वप्रेरण गुणांक है। उसी तरीके से यहाँ पर देखिए ई, ई आपको बताया गया प्रेरित विद्युत वाहक बल होता है। डेल्टा का मतलब होता है परिवर्तन, तो डेल्टा आई लिखा है इसका मतलब धारा परिवर्तन, डेल्टा टी मतलब समय अंतराल, तो इसे आप बोल सकते हैं धारा परिवर्तन की दर। जो डेल्टा आई बटे डेल्टा टी यूज हुआ है इसे आप क्या लिख सकते हैं, धारा परिवर्तन की दर। तो ये आप लोग यहाँ पर इसके बारे में जो है याद रखिएगा। इसके बाद देखिए, अब यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर बात हुई है समतल कुंडली का स्वप्रेरकत्व। तो अगर समतल कुंडली के स्वप्रेरकत्व की बात करें तो ये होता है आपका L बराबर, इसे हम लोग लिखते हैं म्यू नॉट बटे टू, इतना होगा। इसके अलावा ध्यान दीजिए, यहाँ पर बात हुई है समतल कुंडली के स्वप्रेरकत्व की, तो म्यू नॉट बटे टू पाई, इसके अलावा होता है एन और यहाँ पर होता है आर। और यहाँ पर याद रखिएगा जो कैपिटल एन यूज होता है इसके ऊपर जो है स्क्वायर होता है, यानी कि ये जो यूज हुआ है यहाँ पर क्या होता है, स्क्वायर होता है। तो ये फॉर्मूला होता है म्यू नॉट बटे two pi N square into R. इसके अलावा एल यहाँ पर क्या है, स्वप्रेरकत्व है, इसका मात्रक आपको बताया गया है, मात्रक क्या होता है, मात्रक होता है हेनरी। इसके अलावा देखिए आप यहाँ पर, यहाँ पर म्यू नॉट, इसके बारे में आपको कई बार बताया गया, ये होती है निर्वात की चुंबकशीलता। इसके अलावा एन जो यूज हुआ है फेरों की संख्या है, इसके बारे में भी आपको बताया गया है। एन यहाँ पर क्या है, फेरों की संख्या है, फेरों की संख्या। आर क्या है, वृत्ताकार कुंडली की त्रिज्या हो जाएगी, वृत्ताकार कुंडली की त्रिज्या। तो ये यहाँ पर जो है वृत्ताकार कुंडली की त्रिज्या हो जाएगी आर. म्यू नॉट के बारे में आपको बता दिया गया। पाई आपका नियतांक होता है, इसका मान आप बाईस बटे सात यूज कर सकते हैं या फिर तीन दशमलव एक चार यूज कर सकते हैं। इसके अलावा देखिए लंबी प्रणालिका का स्वप्रेरकत्व, तो अगर लंबी प्रणालिका की बात करें तो इसका होता है एल बराबर, यहाँ पर ध्यान दीजिए इसमें होता है म्यू नॉट बटे टू, इसमें आपका होता है म्यू, क्या होता है म्यू, इसके अलावा एन स्क्वायर ए और बट्टे में यहाँ पर जो होता है वो होता है एल। तो ये आप लोग याद रखिएगा, ये जो होता है ये आपका होता है लंबी प्रणालिका का। इसके पहले जो दिया गया था वो था आपका समतल कुंडली का, किसका था, समतल कुंडली का, और ये किसका है, लंबी प्रणालिका का। अब यहाँ पर देखिए जो इसमें म्यू यूज हुआ है, यहाँ पर आप बता सकते हैं कि जहाँ जो म्यू यूज हुआ है, म्यू बराबर होता है mu naught into mu R, ये आप लोग याद रखिएगा। म्यू यहाँ पर क्या है, चुंबकशीलता, म्यू को हम लोग क्या बोलते हैं, चुंबकशीलता। म्यू नॉट को बोलते हैं निर्वात की चुंबकशीलता। म्यू आर के बारे में आपको बताया गया है, इससे बोलते हैं सापेक्ष चुंबकशीलता। यहाँ पर जो म्यू आर दिया गया ये क्या है, सापेक्ष चुंबकशीलता, सापेक्ष तो ये हो जाएगी यहाँ पर सापेक्ष चुंबकशीलता। म्यू नॉट आपके निर्वात की चुंबकशीलता है, म्यू यहाँ पर चुंबकशीलता है। इसके अलावा ए की बात करें तो प्रणालिका का क्षेत्रफल हो जाएगा कैपिटल ए, एल क्या हो जाएगा, प्रणालिका की लंबाई हो जाएगी। इतना आपको याद रखना है। इसके बाद देखिए कुंडली में संचित स्थितिज ऊर्जा, इसका फॉर्मूला होता है यू बराबर यहाँ पर होता है half L I naught square. तो ये जो है यहाँ पर कुंडली में संचित ऊर्जा हो जाएगी, आई धारा होगी आपकी। एल यहाँ पर क्या है, एल आपका स्वप्रेरकत्व है, इसके बारे में आप जानते हैं। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन यानी कि अगला फार्मूला। अगला फार्मूला यहाँ पर है प्रेरकों का संयोग। तो प्रेरकों का संयोग जो है दो प्रकार से होता है। सबसे पहले अगर हम लोग बात करें श्रेणी क्रम की, एक होता है आपका श्रेणी क्रम। तो श्रेणी क्रम में जब प्रेरकों को जोड़ा जाता है तो इसका फॉर्मूला होता है L बराबर L one plus L two. जितने भी यहाँ पर प्रेरकत्व जुड़े होंगे उन सभी के लिए दो जुड़े हैं तो L one plus L two, तीन जुड़े होंगे तो L one plus L two plus L three use करेंगे। इसी तरीके से ध्यान दीजिए दूसरा होता है समांतर क्रम। एक होता है श्रेणी क्रम और दूसरा क्या होता है समांतर क्रम। और समांतर क्रम के लिए फॉर्मूला होता है वन बटे एल बराबर वन बटे एल वन प्लस वन बटे एल टू। इस तरीके से यहाँ पर यही फार्मूला जो है आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं, एल बराबर ये होता है आपका L one into L two और बट्टे में होता है L one plus L two. इस तरीके से लिख सकते हैं। ऐसा क्यों लिखा गया, क्योंकि जब आप इससे सॉल्व करेंगे, ध्यान दीजिए इससे अगर आप लाशा लेंगे तो कितना हो जाएगा, L one into L two हो जाएगा, इधर इसका गुणा होगा ये हो जाएगा एल टू, इधर इसका गुणा हो जाएगा तो ये हो जाएगा एल वन। तो ये मान किसका है, वन बाई एल का, यानी कि ये मान किसका है, वन बाई एल का। जब यहाँ से आप इस एल का मान निकालेंगे तो ये संख्या पलट जाएगी तो एल वन एल टू हो जाएगा और बट्टे में आप लिख सकते हैं L one plus L two. इस तरीके से आप यहाँ पर इसे जो है सॉल्व करके इस फार्मूले को आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं। इसके बाद देखिए अब यहाँ पर बात हो रही है अन्योन्य प्रेरण गुणांक की। अन्योन्य प्रेरण गुणांक को जो है लिखते हैं एम से। इसका जो फार्मूला होता है ध्यान दीजिए ये होता है आपका एन टू फाई टू और बट्टे में यहाँ पर जो होता है वो होता है I one. ये आप लोग याद रखिएगा, एन टू फाई टू और बट्टे में क्या होता है यहाँ पर I one होता है। ये आपको यहाँ पर याद रखना है। इसके अलावा इसका एक फार्मूला और भी होता है, यानी कि m बराबर माइनस ई टू और बट्टे में होता है डेल्टा I one बट्टे डेल्टा टी। एक फार्मूला आपका ये भी होता है। ये मान जो होता है आपका माइनस में होता है ई टू, इसके अलावा बट्टे में होता है डेल्टा I one बट्टे डेल्टा टी। मात्रक की बात करें तो मात्रक इसका भी वही होता है, यानी कि जो स्वप्रेरकत्व का होता है आपका वही मात्रक जो है यहाँ पर अन्योन्य प्रेरकत्व का भी होता है। यहाँ पर द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या, ये द्वितीय कुंडली में फ्लक्स हो जाएगा और ये पहली कुंडली में धारा हो जाएगी यहाँ पर, ठीक है। उसी तरीके से ई टू क्या है, द्वितीय कुंडली का प्रेरित विद्युत वाहक बल हो जाएगा और ये प्राथमिक कुंडली में धारा परिवर्तन की दर हो जाएगी। ये आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा इसके बारे में। इसके बाद देखिए दो समाक्ष परिनालिकाओं के बीच अन्योन्य प्रेरकत्व, तो यहाँ पर बात हुई है दो समाक्ष परिनालिकाओं के बीच जो है अन्योन्य प्रेरकत्व, इसे लिखते हैं एम से, तो ये तो हो जाएगा आपका एम। इसके अलावा ध्यान दीजिए फार्मूला क्या होता है, फार्मूला होता है mu naught N one N two A और इसके अलावा बट्टे में होता है एल। ये यहाँ पर जो है दो समाक्ष प्रणालिकाओं के बीच जो है अन्योन्य प्रेरकत्व का फार्मूला होगा। इसके अलावा अगर यहाँ पर हम लोग बात करें, यहाँ पर आप इसमें लिख सकते हैं प्राथमिक परिनालिका, क्योंकि यहाँ पर दो समाक्ष परिनालिकाओं की बात हुई है तो यहाँ पर लिख सकते हैं आप प्राथमिक परिनालिका, प्राथमिक परिनालिका में प्रति एकांक लंबाई, प्रति एकांक लंबाई में फेरों की संख्या, एकांक लंबाई में फेरों की संख्या, फेरों की संख्या इसे हम लोग लिखते हैं स्मॉल एन वन से, और फार्मूला इसका होता है एन वन बाई एल, इतना होता है। तो ये आप लोग याद रखिएगा, ध्यान दीजिए लिखा गया प्राथमिक प्रणालिका में प्रति एकांक लंबाई में, यानी कि जो लंबाई है उसे वन मान लिया गया, तो प्रति एकांक लंबाई में फेरों की संख्या कितनी है पर कैपिटल एन, तो वही लिखा गया प्रति एकांक लंबाई में फेरों की संख्या। तो इसे हम लोग किसे डिनोट करते हैं, स्मॉल एन वन से लिख सकते हैं, एन वन बाई एल को। तो यही जो आपका फार्मूला है, फिर आप इस फार्मूले को किस प्रकार से लिखेंगे, तो ये हो जाएगा आपका एम बराबर सबसे पहले दिया गया म्यू नॉट, ये हो जाएगा आपका म्यू नॉट। अब देखिए ये जो दिया गया है N one by L, N one by L, इसकी जगह पे कितना लिख सकते हैं आप, स्मॉल एन वन। फिर इसके बाद क्या हो जाएगा एन टू, फिर क्या हो जाएगा ए। तो ये फार्मूला आ जाएगा। एम यहाँ पर क्या है, अन्योन्य प्रेरकत्व है, म्यू नॉट निर्वात की चुंबकशीलता है, एन वन क्या है इसके बारे में बता दिया गया है कि प्राथमिक प्रणालिका में प्रति एकांक लंबाई में फेरों की संख्या है। एन टू क्या है, द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या है या द्वितीय प्रणालिका बोल सकते हैं। ए क्या है, यहाँ पर क्षेत्रफल हो जाएगा। इस तरीके से आप यहाँ पर जो है ये फार्मूला लिख सकते हैं। तो यहाँ पर जितने भी फार्मूले आपको बताए गए हैं ये सभी इंपॉर्टेंट हैं और सभी आपको अच्छे से तैयार कर लेने हैं ताकि न्यूमेरिकल को सॉल्व करते जो है समय जो है कोई भी दिक्कत आपको ना आए। तो इस तरह की वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इसके अलावा नोटिफिकेशन बेल ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। बाकी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। धन्यवाद।